Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो होगी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ आर्ट्स में पढ़ने वाले बच्चों के लिए। उनके लिए मैं बेहतरीन time table स्ट्रेटजी की वीडियो लेकर आया हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं, टर्म वन एग्ज़ाम्स आने में आप सिर्फ एक महीना ही रह गया है, तो आप अपनी प्रिपरेशन को कैसे अच्छे से बूस्ट कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे। एक मैं बेहतर प्लान स्ट्रेटजी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को ऑन करें। और वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे एंड तक ज़रूर देखें। चलिए अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पर अपने नोटबुक में पांच सब्जेक्ट्स मेंशन कर दिए हैं: history, English, Hindi, physical education और फाइन आर्ट्स। हो सकता है आपके पास कोई डिफरेंट सब्जेक्ट्स होंगे, तो आप एक काम करेंगे, आपके पास कोई और सब्जेक्ट्स हैं तो आप इनको इन सब्जेक्ट्स में फिट कर दीजिए। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास हिस्ट्री नहीं है, बाकी चार सब्जेक्ट्स यही है जो मैंने बताए हैं, तो आपके पास जो हिस्ट्री के अलावा कोई और सब्जेक्ट्स है उसे आप हिस्ट्री की जगह पर रख दीजिए। अगर आपके पास इंग्लिश नहीं है तो दूसरा कोई सब्जेक्ट है उसे इंग्लिश की जगह पर रख दीजिए। बाकी कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, time table आप लोगों का सेम रहेगा, बस सब्जेक्ट्स चेंज हो जाएंगे। आपके सब्जेक्ट्स किस तरीके से चेंज करने हैं ये ध्यान से देखिएगा, अभी मैं आपको बताने वाला हूँ।
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत वीडियो सॉल्यूशन, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है वो सवाल की आपको बस फ़ोटो खींचनी है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड में आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। क्लास छः से बारह, I T, J E, NEET, C B S E boards और सभी स्टेट बोर्ड्स के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट्स को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे, मैंने यहाँ पे पांच सब्जेक्ट्स मेंशन किए हैं और यहाँ पे मैंने ये लिख दिया है सब्जेक्ट वन टू थ्री फोर फाइव, मैंने नंबरिंग कर दी और इनके सामने भी मैंने कुछ लिखा है। देखिए सब्जेक्ट वन के सामने मैंने क्या लिखा है, मोस्ट डिफिकल्ट, यानी मैं ये मान के चल रहा हूँ कि अगर आपके पास ये पांच सब्जेक्ट्स हैं तो और हिस्ट्री नंबर वन पे इसलिए रखा क्योंकि वो बहुत बच्चों का मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट होता है। आप लोगों के लिए अगर कोई और सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट सब्जेक्ट है तो आप उसे यहाँ पर नंबर वन पे रख देंगे। आप अपने सब्जेक्ट्स की लिस्ट कुछ इस तरीके से बनाएंगे और उसे नंबरिंग कर देंगे वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक इस तरह सेकंड सब्जेक्ट को मैंने उससे कम डिफिकल्ट रखा है, मतलब ये सिर्फ डिफिकल्ट है और पहला सब्जेक्ट मोस्ट डिफिकल्ट है। इसके बाद सब्जेक्ट थ्री और सब्जेक्ट फोर ठीक ठाक हैं, हिंदी, फिजिकल एजुकेशन इस तरीके से रख दिए। और सब्जेक्ट सब्जेक्ट नंबर फाइव है फाइन आर्ट्स, वो वेरी ईजी, उसको सबसे मैंने नीचे रखा है। ठीक, आप इस प्रकार से अपने सब्जेक्ट्स को यहाँ पर फिट कर देंगे। कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं आपके पास क्या क्या सब्जेक्ट्स हैं, उन्हें आप इसकी जगह पर यहाँ फिट कर दीजिए। One two three four five numbering कीजिए और सबसे ऊपर सबसे डिफिकल्ट सब्जेक्ट रखेंगे, उससे बाद उससे कम डिफिकल्ट, उससे कम, उससे कम और लास्ट में वेरी ईजी। इस प्रकार से अपने सब्जेक्ट की लिस्ट बनाएंगे। Daily routine की बात करूं तो आप लोगों को डेली दो सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं मैक्सिमम। ना तो आपको दो से कम सब्जेक्ट पढ़ने हैं और ना ही आपको दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स आप पढ़ ही नहीं पाएंगे, बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाएगा। इन पांचों सब्जेक्ट में से कौन से दो सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं वो मैं आपको आगे बताता हूँ।
सबसे पहले ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको डेली कितने घंटे पढ़ाई करनी है। आप सिर्फ एक महीना रह गया टर्म वन एग्ज़ाम्स आने में, तो आपको पाँच घंटे की स्टडी तो करनी पड़ेगी बच्चों। पाँच घंटे से कम की स्टडी करेंगे तो बात नहीं बनेगी, और पाँच घंटे से ज़्यादा की स्टडी तो मत करिएगा क्योंकि वो तो हो भी नहीं पाता है, और अगर करने बैठेंगे ज़बरदस्ती तो फिर आप कुछ भी याद नहीं रख पाएंगे। तो पाँच घंटे की स्टडी करिए। कैसे करनी है आइए चलते हैं और देखते हैं कैसे हम वीकली में कौन से दो सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे और कितने कितने घंटे पढ़ेंगे।
ये देखिए
देखिए स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं नोटबुक में मैंने वीकली timetable आपका लिख दिया है कैसे आपको प्लान करना है। आइए समझते हैं। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि डेली आपको दो सब्जेक्ट्स ही पढ़ने हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं मंडे से। मंडे को आप क्या करेंगे, subject number one, subject number two, बस ये हो गया आपके दो सब्जेक्ट्स। कैसे हुए दो सब्जेक्ट्स? सब्जेक्ट वन पर मैंने रखा है हिस्ट्री। अगर आपके पास हिस्ट्री नहीं है तो कोई सा भी ऐसा सब्जेक्ट जो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट हो, मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट को आप अपने नंबर वन लिस्ट में रखेंगे और उसे आप करेंगे मंडे को। उसके बाद सेकंड सब्जेक्ट कौन सा होगा जो उससे जस्ट कम डिफिकल्ट है, यानी ये सबसे ज़्यादा मुश्किल सब्जेक्ट और फिर उससे कम मुश्किल सब्जेक्ट, उसे नंबर टू पर रख दिया है। मान लेते हैं आपका सबसे ज़्यादा मुश्किल हिस्ट्री है और उससे थोड़ा कम मुश्किल इंग्लिश है, तो मैंने इस तरीके से रख दिया history, English subject number one, subject number two. कैसे ये आप पढ़ेंगे डेढ़ घंटा पहला सब्जेक्ट और दूसरा सब्जेक्ट भी आप पढ़ेंगे डेढ़ घंटा, डेढ़ और डेढ़ हो गए तीन घंटे। बीच में आपको ब्रेक देना है, ध्यान रहे एक घंटे कम से कम ब्रेक रहना चाहिए। उसके बाद आते हैं उसी दिन में आपको रिवीजन भी तो करनी है, तो रिवीजन पहले सब्जेक्ट की, रिवीजन वन का मतलब है पहले सब्जेक्ट की रिवीजन जो कि एक घंटे की होगी, फिर ब्रेक देने के बाद दूसरे सब्जेक्ट की रिवीजन वो भी एक घंटे की होगी। तो आप देखिए डेली आप कितने घंटे पढ़ रहे हैं, डेढ़ और डेढ़ हो गए तीन घंटे और एक चार और एक पाँच घंटे लगातार नहीं पढ़ने। इन सब के बीच में कम से कम एक घंटे का ब्रेक तो होना ही चाहिए, एक या फिर आधे घंटे का ब्रेक ज़रूर रखें। अब ये जो timetable था ये था मंडे का, सेम यही timetable वेडनेसडे का भी है, इसलिए मैंने यहाँ पे स्लैश लगा रखा है मंडे और वेडनेसडे। और हाँ ये ध्यान रखिए यही timetable फ्राइडे का भी है, अगर आप गौर कर रहे होंगे तो फ्राइडे भी सेम है। ये देखिए सब्जेक्ट वन वन, सब्जेक्ट टू, यहाँ पर भी रिवीजन वन सब्जेक्ट मतलब रिवीजन आर वन का मतलब ये है रिवीजन सब्जेक्ट नंबर वन की जो भी आप अपनी लिस्ट में रखेंगे जो मोस्ट डिफिकल्ट होगा। इसी तरह रिवीजन टू मतलब वन जो आप मंडे को पढ़ेंगे वही रिपीट करेंगे वेडनेसडे को और वही रिपीट करेंगे फ्राइडे को। बस एक शर्त यह है कि जो दो सब्जेक्ट्स आप रखेंगे वो दोनों मुश्किल सब्जेक्ट्स होने चाहिए ताकि आप उसको ज़्यादा बार पढ़ सकें। अब आते हैं ट्यूसडे पर, तो ट्यूसडे को आप कौन से पढ़ेंगे, subject number three, subject number four, three और फोर यानी जो डिफिकल्ट की कैटेगरी में नहीं है, ज़्यादा इजी भी नहीं है बट डिफिकल्ट भी नहीं है, थ्री और फोर आपने रख दिया, ठीक है। फिर इसी तरीके से उसकी भी रिवीजन करेंगे थर्ड की और फिर फोर्थ सब्जेक्ट की भी रिवीजन करेंगे, डेढ़ घंटा ये, डेढ़ घंटा ये, फिर पहले की रिवीजन एक घंटा, फिर इसकी रिवीजन एक घंटा, पाँच घंटे इधर भी हो गए। जो ट्यूसडे को पढ़ेंगे वही आप थर्सडे को पढ़ेंगे, राइट। अब आते हैं फ्राइडे, तो मैंने आपको बता ही दिया था। अब आते हैं सैटरडे पे। दोस्तों सैटरडे को आप फिर से दो सब्जेक्ट पढ़ेंगे, लेकिन इस बार क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर रखा है सब्जेक्ट वन और सब्जेक्ट फाइव। क्यों उस तरीके से रखा है? क्योंकि सब्जेक्ट वन मैंने इसलिए रखा है, सब्जेक्ट वन को मैं मान के चल रहा हूँ मोस्ट डिफिकल्ट जो भी आपका होगा, ज़रूरी नहीं हिस्ट्री, अगर आपके पास हिस्ट्री नहीं है पॉलिटिकल साइंस है, ज्योग्राफी है, जो आपका मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट होगा उसे आप सैटरडे को भी पढ़ेंगे। मतलब अगर गौर किया जाए तो मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट जैसे मैंने नंबर वन पर रखा है वो आप मंडे पढ़ रहे हैं, वेडनेसडे पढ़ रहे हैं, फ्राइडे पढ़ रहे हैं और सैटरडे भी पढ़ रहे हैं, मतलब हफ्ते में चार बार तो पढ़ना ही पड़ेगा मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट को, अपने यहाँ रख दिया। उसके बाद पाँचवा सब्जेक्ट मैंने रखा है क्योंकि ये तो अभी तक आपने पढ़ा ही नहीं है फ्राइडे तक। क्यों? क्योंकि इसे सबसे नीचे रखा है फिफ्थ सब्जेक्ट को, क्योंकि ये वेरी इजी है। मेरे केस में मैंने फाइन आर्ट्स लिख दिया है, आपके लिए कोई और सब्जेक्ट हो सकता है जो बहुत ही ज़्यादा ईजी होगा, तो उसे आप हफ्ते में एक बार ही पढ़ेंगे तो काफ़ी होगा मेरे हिसाब से। डेढ़ घंटा ये पढ़ा, डेढ़ घंटा ये पढ़ा, देखिए टाइमिंग सब वही सेम रहेगी, डेढ़ घंटा डेढ़ घंटा। उसके बाद पहले सब्जेक्ट की रिवीजन करी, आर वन का मतलब रिवीजन फर्स्ट सब्जेक्ट की, ये भी एक घंटा करा, और इसी के बाद देखिए फिफ्थ ईजी सब्जेक्ट था उसकी भी रिवीजन कर लिया आपने एक घंटा। बच्चों मैंने इस बॉक्स में कुछ इंपॉर्टेंट बात लिखी है, क्या लिखा है ध्यान से देखिए, one chapter in a week. इस बात का आपको ध्यान रखना है, एक हफ्ते में आपको हर एक सब्जेक्ट का एक चैप्टर तो फिनिश कर ही देना है। अगर आप इतना भी नहीं कर पाएंगे तो इसका मतलब आप सीरियस हैं ही नहीं अपने स्टडीज़ को लेके, फिर आप एक महीने में क्या ही पढ़ पाएंगे। अब कुछ बच्चे ये भी सोच रहे होंगे कि सर एक हफ्ते में अगर एक ही चैप्टर फिनिश हो पाएगा एक सब्जेक्ट का, तो इस हिसाब से एक महीने में चार हफ्ते होते हैं तो चार हफ्ते में चार ही चैप्टर हो पाएंगे, लेकिन मेरे तो पाँच छः चैप्टर आ रहे हैं टर्म वन में, तो ऐसे में मैं क्या करूँ। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा आपके पाँच या छः चैप्टर्स ही आएंगे टर्म वन में, हाफ सिलेबस ही आता है, आप लोगों को तो आइडिया ही होगा। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, सारे चैप्टर फिनिश नहीं कर सकते एक महीने में, आपने कुछ तो पढ़ाई पहले से भी करी होगी, और अगर नहीं करी होगी तो बाकी दो चैप्टर्स को आप छोड़ दीजिए जो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आते। कम से कम चार चैप्टर को तो अच्छे से करिए। अगर आप एक हफ्ते में एक चैप्टर हर एक सब्जेक्ट का कवर कर पाएंगे ना, तो आप एक महीने में हर एक सब्जेक्ट्स के चार चैप्टर आसानी से कर लेंगे। यानी वो चार चैप्टर आप इतने अच्छे से कर लेंगे, अगर उनमें से टीचर कोई सा भी क्वेश्चन पूछ दे तो आप उसका जवाब बिल्कुल करेक्ट करके आएंगे। और कुछ बच्चों के मन में ये भी डाउट होगा कि सर हम एमसीक्यूज़ इसकी तैयारी कैसे करें, तो देखिए CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पे हर एक सब्जेक्ट्स का Sample Paper डला हुआ है, एक एक, मतलब हर एक सब्जेक्ट का एक Sample Paper डला हुआ है आप लोगों को ये दिखाने के लिए कि इस तरह का पेपर बनेगा। तो वहाँ से आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, वहाँ से मटेरियल डाउनलोड करिए अपने फ़ोन में और Sample Paper सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। कैसे मिलेगा वो Sample Paper? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक दी है, उस पर क्लिक करें, Sample Paper डाउनलोड करें और सॉल्व करना स्टार्ट कर दें। और कोई डाउट होता है कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, बहुत मेहनत से वीडियो बनी है, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें। मेरे चैनल पर ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग स्ट्रैटेजी timetable से रिलेटेड वीडियोस आती रहती हैं। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.